Hello friends, welcome back to my channel. मैं प्रिया, आप सभी लोगों को स्वागत करती हूँ priya'r lifestyle में। फ्रेंड्स, अभी मॉर्निंग का टाइम है तो मॉर्निंग में जो है नाश्ता वगैरह हमने कर लिया है। आज पहले ही नाश्ता कर लिया है। थोड़ा सा इस जगह को जो है हमें क्लीन करना है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसीलिए हमने नाश्ता कर लिया है। तो सोचे ये सब काम को करने के बाद जो है नहाएंगे ना फिर खाना बनाएंगे या खाना बना के फिर नहाने के लिए जाएंगे। तो इसीलिए सुबह ही जो है मैंने कब मतलब बासी जो नाइटी था उसे हमने चेंज कर लिया था। करने के बाद जो है मैं यहाँ पे क्लीन करने के लिए आ गई हूँ। और ये जो जगह है यहाँ पे बापी मतलब कॉपी किताब सब रखते हैं। और बापी का तो एग्ज़ाम ख़त्म हो गया है, मतलब ज़्यादा बहुत दिन पहले से ही मैं सोच रही हूँ कि इस जगह को साफ़ कर लेते हैं, साफ़ कर लेते हैं, लेकिन टाइम के चक्कर में, थोड़ा आलस के चक्कर में हो ही नहीं रहा था। तो कल जो है एक मतलब मेरे पड़ोसी बोल सकते हैं तो आए थे कि बापी का जो पुराना को मतलब बुक है मतलब वो लेने के लिए आए थे। मतलब बापी का तो इस साल जो है सेवेंथ हो जाएगा, तो सिक्स में उस उनका लड़का शायद सिक्स में आएगा, तो इसीलिए वो बापी का पुराना जो किताब है वो लेने के लिए आया था, तो लेकर चले गए हैं। तो आज सोचे कि finally आज जो है यहाँ पे मतलब मैं क्लीन कर ही देती हूँ, तो इसीलिए आज नाश्ता मैंने कर लिया है। नाश्ता करने के बाद जो है यहाँ पे आ गई हूँ। और जो पुराना कॉपी किताब है सब ऐसे ही मतलब जो कम बापी मतलब ना खा कुछ नहीं वो करता है, सब देखिए एक साथ में ही कॉपी किताब को सब रख दिया है। जो का, ख, मतलब कॉपी ख़त्म हो गया है उसे और जो नया कॉपी है सब साथ में एक ही साथ में सब मतलब उलट पलट कर दिया है, एकदम पूरा खिचड़ी बना दिया है यहाँ पे। तो सब कुछ मैं देख देख के जो है यहाँ पे मैं सब मतलब साफ़ कर रही हूँ। जो अच्छा है उसे रख रही हूँ और जो पूरा मतलब ख़त्म हो गया है कॉपी किताब तो वो सब जो है मैं ऐसे साइड में रख देती हूँ। तो जो कबाड़ी वाला आएगा तो जो कबाड़ी वाला को बिक्री कर देंगे। तो यही है, इसीलिए मैं साफ़ कर रही हूँ। और बापी भी यहाँ पे है, तो ये जो मतलब यहाँ पे बैठे बैठे मतलब गेम खेल रहा है, तो उसे मैं मना कर रही हूँ कि गेम मत खेलो, गेम मत खेलो, तो वो सुन ही नहीं रहा है। तो और यहाँ पे ना मतलब धूल जमी जाता है। मेरा घर जो है एकदम मेन हाई रोड के सामने ही है, तो जिसकी वजह से हम मतलब दिन भर में तो गाड़ी चलता ही रहता है और धूल भी बहुत होता है। और यहाँ पे मतलब उड़ीसा में ना मतलब मतलब मिट्टी का भाग थोड़ा सा मतलब कमी है, ऐसा मतलब रास्ते में जो मतलब मिट्टी अगर होता है ना ज़्यादा बाली वाली होता है, तो अगर गाड़ी अगर मतलब थोड़ा सा मतलब चलता है तो थोड़ा सा नहीं ज़्यादा ही चलता है ले तो मतलब क्या होता है बहुत धूल जम जाता है। डेली अगर साफ़ करें तो ही अच्छा है, लेकिन डेली जो है मुझसे टाइम मतलब नहीं होता है, नहीं कर पाती हूँ, तो इसीलिए नहीं होता है। क्या करेंगे मतलब सुबह मतलब पता नहीं कहाँ से टाइम चला जाता है, कुछ मतलब समझ में ही नहीं आता है कि कहाँ से टाइम चला जा रहा है। तो मैं थोड़ा सा सुबह बिज़ी रहती हूँ जिसके वजह से मतलब नहीं होता है। लेकिन finally जब कल मतलब बुक वगैरह लेकर चले गए तो सोचे आज कर ही लेते हैं तो इसीलिए मैं आज सब मतलब ठान जैसे जिसे बोलते हैं ना मतलब ठान लेते हैं। मतलब जो चीज़ आप मतलब ज़िद करके करते हैं ना मतलब वो देखिए काम जल्दी आपका हो जाता है। अगर कोई काम मतलब ऐसे ही छोड़ देते हैं कि आज करेंगे, कल करेंगे तो वो जो काम है मतलब रह ही जाता है ख़त्म कभी नहीं होता है। तो इसीलिए मैं आज बोले कि चलो कितना भी काम होगा मतलब ये जो काम है इसे ख़त्म कर ही देंगे। कुछ दिन के बाद जो है हम लोग घर भी जाएँगे तो उससे पहले कबाड़ी वाला को बिक्री कर देंगे।
तो फ्रेंड्स देखिए इस जगह को हमने finally जो है थोड़ा सा साफ़ कर लिया है, देख सकते हैं। और नया जो कॉपी है अभी तो उसे जो है ऊपर रखा है और नीचे में जो पुराना है उसे नीचे रखा है। इसे जो है अभी हम कबाड़ी वाला को बिक्री कर देंगे। देखते हैं किस दिन आते हैं कबाड़ी वाला। और यहाँ पे देखिए हमारा जो कंप्यूटर वाला जो टीवी है यहाँ पे रखा है, इसको भी हमें हटा के डाइनिंग रूम में ले जाना है। और इधर बापी गेम भी खेल रहा है, टीवी में कार्टून भी देख रहे हैं, देख सकते हैं दोनों काम एक साथ में कर रहे हैं। तो अभी इसे भी हटाना है। एक्चुअली क्या है, उस टाइम हस्बैंड जी का हाथ फ्रैक्चर था तो बोल के हमने यहाँ पे लगाया था। तो अभी भी जो है ना हस्बैंड जी क्या करते हैं, चावल खाना हो चाहे रोटी खाना हो कुछ भी खाना हो, बिस्तर के ऊपर बैठ के ही खाते हैं और मतलब बिस्तर छोड़ के नीचे मतलब उतरते ही नहीं हैं। तो इसीलिए मैं एक दिन गुस्सा में जो है हस्बैंड जी को बोले टीवी को हटा देंगे यहाँ से, नहीं तो मतलब दोनों बाप बेटा का मतलब जो मतलब क्या बोलते हैं गंदा इतना करते हैं ना कि क्या बताएँ। तो इसीलिए मतलब ये टीवी को भी हटाना है, लेकिन आज नहीं करेंगे, आज थोड़ा सा लेट हो गया है। डेली डेली जो है एक एक करके काम को ख़त्म करेंगे। अभी जो है हम बेडशीट को चेंज कर देते हैं। बापी को बोल रहे बापी जाओ उस रूम में, तो बापी उस रूम में चला जाएगा, मैं बेडशीट को चेंज कर दूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बेडशीट को चेंज करने के बाद जो है फिर और भी काम है, एक दिन में सब काम को करेंगे फिर जो है लेट हो जाता है, तो इसीलिए आज बेडशीट को चेंज करेंगे, फिर मशीन भी चला देंगे, मशीन चलते रहेगा और मैं इधर और जितना झाड़ू पोछा करना है कर लेंगे। फिर उसके बाद देखते हैं खाना बना लूँगी, उसके बाद जो है नहा के लिए जाऊँगी। आज थोड़ा सा नहाने के लिए लेट भी हो जाएगा, थोड़ा सा बाथरूम भी हमें क्लीन करना है आज तो, और मतलब बालों में शैम्पू भी लगाना है, तो इसीलिए मतलब सोच रही हूँ कि खाना बनाने के बाद ही जो है नहाने के लिए जाऊँगी। तो चलिए फ्रेंड्स ये सब काम को कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स हमने बेडशीट को भी चेंज कर दिया है, बेड हो गया क्लीन और इधर आंला भी हमारा खाली है कि एक चीज़ आप लोगों को दिखाएंगे। तो चलिए
चलिए उस रूम पे ये मतलब जो है ना यहाँ पे देखिए तीन चार दिन से हम जो है कपड़ा धो रहे हैं डेली डेली, तो कपड़ा ले आके खाली यहाँ पे रख देते हैं। फोल्ड करने के लिए मुझे टाइम बिल्कुल नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एकदम पूरा मतलब कबाड़ खाना होके रखा है। और ये जो रूम है मेरा लॉन्ड्री रूम भी बोल सकते हैं। पहले जो है मेरा भाई मेरे साथ रहता था तो हम लोग दो बेडरूम वाला रूम लिए थे, लेकिन अभी मेरे भाई मतलब दूसरे जगह में नौकरी करते हैं तो ये रूम खाली ही रहता है और ये बेड भी खाली ही रहता है। तो इसीलिए क्या होता है मतलब कपड़ा धोआ मतलब सूख जाता है ना तो उठा के ले आके यहाँ पे ऐसे ही पड़ा रहता है। तीन चार दिन का कपड़ा है, इसे हमें फोल्ड करना है। देखते हैं आज शाम को पक्का कर ही लेंगे।
तो फ्रेंड्स अभी जो है शाम के टाइम है और उस टाइम जो है सब कुछ साफ़ सफाई करने के बाद जो है फिर मतलब थोड़ा सा लेट भी हो गया था, तो इसीलिए मैंने उस टाइम और कुछ शूट नहीं किया है। तो अभी मैं एकदम सीधा शाम में आप लोगों के साथ बात कर रही हूँ और शाम का नाश्ता बन रहा है हमारा। तो देख सकते हैं मैं बना रही हूँ pizza. तो देखिए वो देखने में तो बहुत ही सुंदर बना था और खाने में भी बहुत ही टेस्टी बना था। तो इसका जो pizza का जो बेस है मैंने इसे भी घर में बनाया है और आप लोगों के साथ मैं कुछ रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ, मैंने बस बनाया था। तो बापी जो है कुछ दिनों से बोल रहा था कि pizza खाना है, pizza खाना है, तो मैंने बना लिया है। और मेरे पास शिमला मिर्च नहीं था, खाली पनीर, प्याज और टमाटर से जो है इसे बनाया है। देख सकते हैं देखने में तो बहुत ही सुंदर लग रहा है, लेकिन खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनी थी। और इसके ऊपर मैंने देखिए थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर दे दिया है। और मेरे पास जो है मिक्स हर्ब्स और, और, और ऑरिगानो नहीं था, तो इसीलिए मैंने ऐसे ही जो है ब्लैक पेपर दे दिया है।
तो फ्रेंड्स आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज का वीडियो में पूरा साफ़ सफाई करते करते ही दिन चला गया है, पूरा मतलब आप एक cleaning video बन गया है। तो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और एक हाउस वाइफ के लिए तो ये सब काम करना मतलब आम बात है, ये सब काम को तो हाउस वाइफ मतलब औरत को ही करना पड़ता है, मतलब घर का जिम्मेदारी पूरा मतलब औरत के ऊपर ही होता है ना। तो क्या करें, ये सब काम करना पड़ता है। लेकिन मुझे थोड़ा सा मतलब मैं टाइम की वजह से लेट हो जाता है, नहीं तो और भी पहले मैं कर लेती। तो क्या कर सकते हैं, औरत चाहे तो सब कुछ कर सकती है, घर को सजा गुछा के रख भी सकते हैं, चाहे तो बिखार कर भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करना मत भूलिएगा, कमेंट कीजिएगा। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल में आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिएगा। साइड में बेल आइकन का भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगला कोई न्यू ब्लॉग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and thank you.